नमस्कार दोस्तों, welcome to Nitya exam pointer. Nitya exam pointer में सभी का स्वागत है। नागरिक शास्त्र TGT/PGT हम लोग देख रहे हैं, जिसमें हम लोग राजनीतिक बात पढ़ रहे हैं। आज का टॉपिक जो हमारा है वो है अराजकतावादी। TGT/PGT दोनों में आता है। अगर इसका आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। और इसको पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारे ब्लॉग का लिंक दिया गया है, वहां पर आप जाकर के इसको पढ़ सकते हैं, हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जो सारे टॉपिक हैं ये भाई थोड़ा सा छोटे छोटे टॉपिक हैं, तो आपको ये जल्दी जल्दी जो है कवर करा दिए जाएंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं अराजकतावाद क्या होता है। तो अराजकतावाद के संबंध में साधारणतया जो है भ्रांत धारणा है। कैसी धारणा है कि यह एक ऐसी विचारधारा है जो अव्यवस्था को प्रोत्साहित करती है और आतंक पर आधारित है। ठीक है, तो जैसे भी अराजकतावाद आता है तो हम लोग बोलते नहीं हैं कि अराजक तत्व हैं। अराजक तत्व मतलब कि यहाँ पर जो है अव्यवस्था फैलाना या फिर आतंक को फैलाना। तो ये क्या है, ये नितांत जो है मिथ्या है। मिथ्या मतलब कि ये गलत जो है धारणा है। तो अराजकतावाद का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो है राज्य विहीनता। यहाँ से आपको स्पेशल चीज़ आपको ध्यान में रखना है, राज्य विहीनता या फिर शासन विहीनता से होता है। ठीक है, शायद इसी कारण जो लोग शासन अथवा राज्य को व्यवस्था तथा शांति की आवश्यक दफाएं मानते हैं, अराजकतावाद को अशांति और आतंक समझ करके क्या करते हैं, उसकी निंदा करते हैं। ठीक है, विहित यहाँ पर लिख दिया गया है, यहाँ पर आप विहीनता कर लीजिएगा। ठीक है, इतना तो करेक्शन आप कर लीजिएगा। ठीक है, तो अराजकतावाद का जो शाब्दिक अर्थ क्या होता है, राज्य विहीनता या फिर शासन विहीनता, यानी कि राज्य ना हो या फिर शासन करने वाला कोई ना हो। ठीक है, तो अब इस कारण से क्या हो जाएगा भाई, अगर हम वर्तमान परिदृश्य में देखें कि राज्य ना हो और शासन करने वाला कोई ना हो तो जाहिर सी बात है कि अव्यवस्था फैल जाएगी। ठीक है, लेकिन पहले जो लोग सोचते थे ऐसा, वो ऐसा नहीं सोचते थे। तो अब जाहिर सी बात है कि जो लोग शासन को मानते हैं, जो लोग राज्य व्यवस्था को आवश्यक मानते हैं, उनकी नज़र में ये क्या हो जाएगा, अराजक हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो वास्तव में जो अराजकतावाद का अर्थ है वो अव्यवस्था नहीं है, बल्कि क्या है, राज्य विहीनता है। यहाँ साफ शब्दों में लिख दिया गया है, तो वेरी इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में जब अराजकतावाद आ जाएगा तो आप जब नहीं पढ़े रहेंगे तो उसको अव्यवस्था और आतंक मार करके चले आएंगे और जो है आपको नंबर मिलना क्या, उसको माइनस में चले जाएंगे। ठीक है, तो बिल्कुल भी ऐसी गलती नहीं करनी। तो आइए, आदर्शवादी जो राज्य होता है उसको एक स्वाभाविक तथा आवश्यक संस्था मानते हैं। व्यक्तिवादी राज्य को क्या मानते हैं, एक बुराई समझते हुए उसको शांति तथा व्यवस्था के लिए आवश्यक समझते हैं। कौन? व्यक्तिवादी। व्यक्तिवादी ये मानते हैं कि भाई राज्य क्या है, एक बुराई है, लेकिन फिर भी शांति और व्यवस्था के लिए ये आवश्यक है। किंतु जो अराजकतावादी हैं उनके अनुसार जो राज्य है, राज्य का आवश्यक होना तो दूर, वह मानव स्वतंत्रता तथा प्रगति के लिए क्या है, हानिकारक मानते हैं। किसको? राज्य को। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर समझना है, अंतर क्या है और अराजकतावाद क्या है। तो राज्य जो है पूंजीपतियों का पोषण और श्रमिकों का शोषण करता है, ऐसा मानना है होता है अर, ये अराजकतावादियों का। राज्य अनावश्यक ही नहीं बल्कि हानिकारक भी है, अतः एक आदर्श समाज में राज्य जैसी अन्यायपूर्ण तथा असमानताजनक संस्था का कोई स्थान नहीं हो सकता है। ये किसका मानना है? ये मानना है अराजकतावादियों का। तो अराजकता की स्थिति ही क्या है, आदर्श है, क्योंकि इस स्थिति में राज्य तथा जो निजी संपत्ति होती है, प्राइवेट प्रॉपर्टी, उसके ना रहने से क्या होता है, शोषण जो होता है वो मिट जाता है तथा असमानता भी क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है, और व्यक्ति अपना अधिकतम विकास करने के लिए क्या हो जाता है भाई, स्वतंत्र हो जाता है। ऐसा मानना है अराजकतावादियों का। ठीक है, तो ये सब आप समझते चलिए। पाश्चात्य राजदर्शन के इतिहास में जो अराजकतावाद है उसकी कोई नई विचारधारा बिल्कुल भी नहीं है। ईसा से भी कई सौ वर्ष पूर्व स्टोइक दर्शन में हमें इसका आभास जो है वो देखने को मिलता है। आधुनिक काल की अगर बात करें तो उसमें विलियम गॉडविन ऐसे प्रथम विचारक थे जिसके विचारों में अराजकतावादी का जो है भाव झलकता है और उसको अराजकतावादी विचारक भी इनको कहा जा सकता है। तो वह राज्य को निजी संपत्ति का क्या मानता था, रक्षक मानता था। निजी संपत्ति को शोषण, असमानता और अन्याय की जननी है। ठीक है, निजी जो संपत्ति है उसको ये क्या मानते थे, ये मानते थे कि शोषण, असमानता और अन्याय की जननी है। और जो असमानता और अन्याय है उसको क्या मानते थे, मानवीय विकास में बाधक मानते थे। अतः उसने राज्य और निजी संपत्ति दोनों का क्या किया है भाई, विरोध किया है। किसने, अराजकतावादियों ने। ठीक है, तो इतनी सारी चीज़ें आपको यहाँ से ध्यान में रखना। महत्वपूर्ण तथ्य में हम लोग देखते हैं प्रमुख अराजकतावादी कौन कौन थे, तो प्रूधो थे, हजिस्कन थे, गॉडविन थे, बाकुनिन क्रोपटकीन थे, थारो थे, टॉलस्टॉय थे, महात्मा गांधी थे। भाई महात्मा गांधी भी राज्य विहीन जो है समाज की कल्पना करते हैं, तो इसलिए उनको भी अराजकतावादी की श्रेणी में वहाँ पर रख दिया जाता है। तो प्रूधो ने पूंजीपतियों की संपत्ति को क्या कहा है, चोरी का फल कहा है। कहा भाई ये चोरी का फल है। अराजकतावादी राज्य का खात्मा हिंसक और अहिंसात्मक दोनों साधनों के द्वारा करना चाहते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि केवल हिंसात्मक ही करना चाहते हैं, वो अहिंसात्मक तरीके से भी अगर ख़त्म हो जाए तो उसको भी वो करना चाहते हैं। अराजकतावादी समाज की स्थापना गाडविन, प्रूधो, यहाँ पर आप प्रूधो कर लीजिएगा भाई, जहाँ पर केवल धो है वो छूट गया है, अहिंसात्मक तरीके से लाना चाहते थे, जबकि जो बाकुनिन महोदय थे और क्रोंटिकन महोदय थे ये हिंसात्मक क्रांति के द्वारा साम्यवादी समाज की स्थापना करना चाहते थे। तो ये गाडविन और प्रूधो अहिंसात्मक तरीके से, जबकि जो बाकुनिन और क्रोंटकिन थे ये हिंसात्मक तरीके से साम्यवादी समाज की स्थापना करना चाहते थे, इसीलिए इनके विचारों को साम्यवादी अराजकतावाद भी कहा जाता है। तो राज्य के उपरांत तत्काल राज्य विहीन समाज की स्थापना करना चाहते हैं, जबकि जो मार्क्सवाद है इस अवस्था में राज्य को क्या करता है, वो बनाए रखना चाहता है क्रांति के उपरांत। ठीक है, तो क्रांति के उपरांत जो अराजकतावादी हैं वो तत्काल राज्य विहीन समाज की स्थापना करना चाहता है कि भाई जैसे क्रांति हो जाए हम तत्काल क्या करेंगे कि राज्य विहीन समाज की स्थापना कर देंगे। लेकिन जो मार्क्सवाद है, मार्क्सवाद जब क्रांति हो जाती है तो क्रांति के उपरांत जो है वो राज्य को बनाए रखना चाहता है। ठीक है, वो केवल वर्ग को जो है समाप्त करना चाहता है। ठीक है, राज्य के खात्मा के उपरांत स्वैच्छिक संघों द्वारा क्या होगा, समाज का संचालन होगा। अराजकतावादी समाज जो है वो राज्य के समाप्ति के साथ साथ धर्म और निजी संपत्ति का भी खात्मा कर दिया जाएगा। धर्म भी नहीं रहेगा और निजी संपत्ति भी वहाँ पर नहीं रहेगी। गांधी जी को आदर्शवादी अराजकतावाद कहा जा सकता है। ठीक है, क्या कहा जाता है, आदर्शवादी अराजकतावाद कहा जाता है। प्रूधो की पुस्तक का नाम है, नाम क्या है भाई, फिलॉसफी ऑफ पॉवर्टी। तो ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है। प्रत्येक व्यक्ति अपने श्रम का जो पूर्ण फल है वो भोगने का अधिकारी होगा। मार्क्सवादियों की तरह विश्व के मजदूरों एक हो जाओ का नारा अराजकतावादियों द्वारा नहीं दिया गया है, ये यहाँ पर ख्याल रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। थारो ने एक स्थान पर कहा था, क्या कहा था कि वह सरकार सबसे अच्छी है जो सबसे कम से कम शासन करे, ये प्रूधो महोदय ने कहा था। ठीक है, यानी कि संविधानवाद। अराजकतावाद और साम्यवाद में हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा अंतर अब देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ साम्यवाद की भी बातें बीच-बीच में आती रही हैं। तो अराजकतावाद तथा साम्यवाद दोनों का उद्देश्य क्या है भाई, वर्ग विहीन और राज्य विहीन समाज की स्थापना करना। परंतु अंतर यह है, क्या है कि जो अराजकतावादी हैं वह तत्काल उद्देश्य है। ठीक है, अराजक, जो अराजकतावादी हैं उनका यह तत्काल उद्देश्य है, जबकि जो साम्यवादी हैं उनका यह अंतिम उद्देश्य है। ठीक है, ये थोड़ा सा बहुत ही इम्पोर्टेंट यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए, तो जो साम्यवादी क्रांति है, साम्यवादी क्रांति के बाद जो अंतरिम काल में सर्वहारा वर्ग की तानाशाही क्या हो जाएगी, स्थापित करना चाहते हैं। परंतु अराजकतावादी इस प्रकार की कल्पना बिल्कुल भी नहीं करते हैं, क्योंकि साम्यवादी मानते हैं कि भाई जो तानाशाह है या जो राजा है क्रांति के बाद या जो सरकार है क्रांति के बाद उसको ख़त्म कर दिया जाएगा और अंतिम काल में क्या हो जाएगा, सर्वहारा वर्ग की तानाशाही उस पर स्थापित कर दिया जाएगा। लेकिन अराजकतावादी ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते हैं, बिल्कुल चाहते हैं कि राज्य जो है जब क्रांति होगी, क्रांति के बाद हम राज्य को क्या कर देंगे, पूर्ण रूप से समाप्त कर देंगे, ठीक है, फिर राज्य नहीं रहेगा और सर्वहारा वर्ग की तानाशाही ये वो उसमें ऐसी कोई बात ही नहीं रहेगी। तो साम्यवादी जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है उसमें दृढ़ विश्वास करते हैं, जबकि जो अराजकतावादी हैं इसमें किसी भी प्रकार से विश्वास नहीं करते हैं। साम्यवादी समाज की उन्नति के लिए बड़े उद्योगों को आवश्यक समझते हैं, जबकि जो अराजकतावादी हैं वो बड़े उद्योगों के विरोधी हैं और लघु उद्योगों का समर्थन करते हैं। अराजकतावादी जो हैं भाई वो हिंसात्मक और अहिंसात्मक दोनों प्रकार के साधनों में विश्वास रखते हैं, जबकि मैंने पीछे बताया। जबकि जो साम्यवादी हैं वो केवल और केवल हिंसात्मक साधनों में विश्वास रख करते हैं। तो ये था थोड़ा सा मेन मेन डिफरेंस जो कि आपके समझने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था कि आखिर इन दोनों में अंतर क्या है। तो आशा करते हैं आप बिल्कुल भाई समझ गए होंगे, ठीक है। तो यहीं पर हम लोग करते हैं इस अराजकतावाद का अंत, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं ये सब, इसी में से क्वेश्चंस आपको मिलने होंगे तो मिल जाएंगे। कॉन्सेप्ट आप समझ गए हैं, बस इतना ही काफ़ी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपनी तैयारी बनाए रखिए। जय हिंद, जय भारत।